जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज अपन कवर करने वाले 29 और 30 JANUARY के CURRENT AFFAIRS। यहाँ पे अपन जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, और अगर आप कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, एक्स वाई जेड कोई भी एग्जाम, तो ये सीरीज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। तो क्वेश्चन देख लेते हैं कि वर्ल्ड की first nasal vaccine to be rolled out in India in JANUARY 2023। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि आपने अक्सर देखा होगा कि वैक्सीन से रिलेटेड क्वेश्चन UPSC बार बार पूछ रहा है आपको अवेयर करने के लिए। तो ये बनी है वर्ल्ड की फर्स्ट वैक्सीन, इसका नाम है इनकोवेक, ठीक है, जो कि वर्ल्ड की फर्स्ट इंट्रानेसल कोविड वैक्सीन बनी है और लॉन्च्ड हो चुकी है। इसको बनाया किसके द्वारा है? तो इसको बनाया गया है भारत बायोटेक के द्वारा। भारत बायोटेक जिसका हेडक्वार्टर है हैदराबाद में, ठीक है, हैदराबाद में भारत बायोटेक ने एक और वैक्सीन बनाई थी जिसका नाम है कोवैक्सीन। जब कोविड बहुत ज़्यादा पीक पे था, जब आपके फ्रेंड से आप पूछते थे कि तूने कोवैक्सीन लगाई कि कोविशील्ड लगाई, कोविशील्ड किसके द्वारा बनाई गई थी? वो बनाई गई थी सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा, जिनके फाउंडर कौन है, आ, जिनके अभी रिसेंटली सीईओ कौन है, अदार पूनावाला, जिनको रिसेंटली एक अवार्ड भी से भी अभी रिसेंटली सम्मानित किया गया है, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं इनकोवेक, जिसे बी बी वन फाइव फोर के नाम से भी इसे लॉन्च किया गया है, तो आप ये भी ध्यान रख सकते हैं। और भा-, अ, भारत बायोटेक के फाउंडर्स कौन हैं? इनके दो फाउंडर हैं, एक सुचेता वेला, सुचेता एंड कृष्णा वेला, ठीक है। तो ये नाम भी आप याद रख सकते हैं। बाकी आपको ये याद रखना है कि किसके द्वारा बनाई गई है, तो वो बनाई गई है भारत बायोटेक के द्वारा, और ये नाम याद रखना है इनकोवेक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, the 15 BRICS summit 2023 will take place in which of the following country. पहले तो मैं आपको बता दूं कि अगर ब्रिक्स की कोई भी समिट होती है ना, उससे आपको CDS में तो क्वेश्चन मिलेगा, मुझे बाकी एग्जाम्स का नहीं पता। CDS में आप जितने भी पुराने एग्जाम्स देख लो, पुराने पेपर आज उठा के देख लेना, उसमें आपको एक ब्रिक्स से क्वेश्चन मिलेगा ही, या मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आप CDS की प्रिपरेशन कर रहे हो तो। बाकी भी अदर एग्जाम्स के लिए आ सकता है। तो ये कहाँ पे होने वाली है 15 ब्रिक्स समिट? तो ये होगी साउथ अफ्रीका, कहाँ पे? डरबन में, ठीक है, डरबन सिटी में। और अगर मैं आपसे बात करूं कि ब्रिक्स, ब्रिक्स में टोटल कितने मेंबर्स हैं, तो टोटल है 5 मेंबर, ठीक है, 5 मेंबर, जैसा कि आपको पता है, Brazil, Russia, India, China, South Africa. पहले इसमें थे 4 मेंबर्स, पहले ये हुआ करता था ब्रिक इनिशियली, ठीक है, जब स्टार्ट हुआ था तो ये क-, 2001 में तो ये ब्रिक था, बट 2010 में किसने ज्वाइन कर लिया इसको? साउथ अफ्रीका ने इसको ज्वाइन कर लिया, फिर ये बन गया क्या, ब्रिक्स, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अगर आप मुझसे पूछे कि सर फोर्टीन्थ एडिशन कहाँ पे हुआ था, फिफ्टींथ एडिशन तो आपने बता दिया, फोर्टीन्थ एडिशन कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था चाइना में, फोर्टीन्थ एडिशन हुआ था चाइना में, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रखोगे। और क्या याद रख सकते हो, इनका एक बैंक है न्यू डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, ब्रिक्स का एक बैंक है, तो उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, उसका हेडक्वार्टर है शंघाई चाइना में, ठीक है। तो ये भी आपको पॉइंट ध्यान रखना है। और, और क्या बता सकता हूँ, अच्छा साउथ अफ्रीका ने रिसेंटली एक सैटेलाइट लॉन्च की, वर्ल्ड की फर्स्ट एग्रीकल्चर सैटेलाइट जिसका नाम है एग्रीसेट, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Recently which of the following country has won the F I H men's hockey world cup 2023। जैसा कि आपको पता है इस बार होस्ट किया गया था भारत के द्वारा, कहाँ पे, उड़ीसा। और अगर मैं आपसे बात करूं कि कौन से दो स्टेडियम थे, एक तो बिरसा मुंडा स्टेडियम, ठीक है, राउरकेला में, और दूसरा स्टेडियम था कलिंगा स्टेडियम, कहाँ पे, भुवनेश्वर में। यहाँ पे दोनों स्टेडियम में मैचेस हुए थे और ये किसने जीत लिया है तो अपन वो भी चीज़ डिस्कस कर लेते हैं, किसने किसको हराया फाइनल में। तो इस जर्मनी ने हराया किसको, जर्मनी ने हराया बेल्जियम को, ठीक है, बेल्जियम को हराया, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और बेल्जियम, बेल्जियम का कैपिटल क्या है, ब्रुसेल्स, ठीक है। और जर्मनी ने हराया, फर्स्ट पे रहा जर्मनी, सेकंड पे रहा बेल्जियम और थर्ड पे रहा नेदरलैंड, ठीक है। नेदरलैंड ने आपको पता होगा कि एक रिकॉर्ड भी बनाया था कि हाईएस्ट गोल स्कोर किए थे, ठीक है, हिस्ट्री में अभी तक सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्कोर किया था गोल, वो किसने किया था, नेदरलैंड ने, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखोगे। और अगर मैं आपसे बात करूं, आप पूछोगे सर भारत कौन से नंबर पे रहा, तो भारत रहा नाइन्थ नंबर पे, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखने वाले हो, ठीक है। और जर्मनी दो बार इससे पहले जीत चुका है वर्ल्ड कप, एक बार जीता था 2002 में और इससे पहले उसके बाद जीता था 2006 में, तो ये आप ध्यान रखने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा, what will be the new capital of Andhra Pradesh. Andhra Pradesh का नया कैपिटल क्या होने वाला है? उसकी सबसे बड़ी सिटी, आंध्र प्रदेश की सबसे बड़ी सिटी जिसका नाम है विशाखापट्टनम, ठीक है। अगर मैं बात करूं रिसेंटली सीएम जगन मोहन रेड्डी जी ने अनाउंस किया कि हम रिसेंटली अपना जो कैपिटल है उसमें हम शिफ्ट कर देंगे आंध्र, आंध्र प्रदेश का कैपिटल विशाखापट्टनम को। अब भी यहाँ का कैपिटल क्या है, तो वो है अमरावती, ठीक है, अमरावती यहाँ का कैपिटल है। और अगर मैं बात करूँ आंध्र प्रदेश की, आंध्र प्रदेश बना था फर्स्ट स्टेट जो कि भाषा के आधार पे बना था इन 1953, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। और इसका बाइफरकेशन कब हुआ था, इसका बाइफरकेशन हुआ था दो जून, दो जून 2014 में। क्या हुआ था, यहाँ से एक स्टेट निकला जिसका नाम है तेलंगाना, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है।
और इसमें आपको क्या याद रखना है, यहाँ का अभी का कैपिटल है अमरावती और सबसे बड़ी सिटी है विशाखापट्टनम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है health minister Naba Kishore Das, recently इनका देहांत हो गया in the age of 61। He is the from which state? Actually क्या होता है, ये किसी मीटिंग में, कॉन्फ्रेंस में जाते हैं और वहाँ पे जो इन एक एएसआई होता है, ठीक है, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, वो इनको दो गोली यहाँ पे मार देता है। ये जीप से उतरते हैं, इनकी गाड़ी से उतरते हैं और उनको दो गोली हिट कर देता है वो। तो ये कौन से स्टेट के थे हेल्थ मिनिस्टर? तो ये थे उड़ीसा के, और उनका ऑन द स्पॉट ये हॉस्पिटल में भर्ती होते हैं और फिर उनका देहांत हो जाता है। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहे थे। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, Naba Kishore Das is the health minister of Odisha, जिनका रिसेंटली देहांत हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। न्यूजीलैंड ने इंट्रोड्यूस करा Debbie H medal to honour women cricketers. अगर वुमेन क्रिकेटर्स अगर, अ, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिखाती हैं क्रिकेट में तो उनको ये मेडल से नवाजा जाएगा, जिसका नाम है डेबी एच मेडल। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और ये किसके नाम पे दिया गया है? तो ये दिया गया है डेबी हॉकले। ठीक है, Debbie Hockley medal at this annual cricket award ceremony. तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए कि कौन से बोर्ड ने किया है, तो ये किया है न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने। ठीक है, और अगर मैं आपसे बात करूं recently Jacinda Ardern, Jacinda Ardern ने यहाँ से रिजाइन कर दिया गया था प्रेसिडेंट पद से, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? तो वो बन चुके हैं क्रिस हैपकिंस, क्रिस हैपकिंस। तो ये नाम आपको ध्यान रखना है। और अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ का न्यूजीलैंड का कैपिटल क्या है, तो वो कैपिटल है वेलिंगटन। ठीक है, कैपिटल क्या है? वेलिंगटन। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रिसेंटली मुगल गार्डन्स जो कि राष्ट्रपति भवन में है दिल्ली में, उनका नाम चेंज कर दिया, उनका नाम क्या रखा है तो वो आपको ध्यान रखना है। उनका नाम चेंज करके अमृत उद्यान रख दिया गया है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और अगर मैं आपसे बात करूं कि मुगल एम्पायर जो जिनका नाम था बाबर, ठीक है, बाबर ने ये गार्डन को एज अ डिस्क्राइब किया गया था चार बाग, ठीक है, चार बाग, चार बाग से ये गार्डन को डिस्क्राइब किया गया था। और जो Aram Bagh of Agra, the Aram Bagh of Agra, आपने सुना होगा ये नाम, the Aram Bagh of Agra, ये बना था first Char Bagh of South Asia, ये है first Char Bagh of South Asia. तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। बाकी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसका नाम चेंज कर दिया है अमृत उद्यान से, ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है the biennial show and aviation expo Air India 2023 will be hosted in which city. आपको बताना है कहाँ पे होस्ट होने वाला है एयर इंडिया 2023। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपका एग्जाम AFCAT जिससे कि आपको पता है काफ़ी ज़्यादा करीब है, तो आपसे एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा कि ये किसके द्वारा होस्ट किया जा रहा है। तो ये होस्ट किया जा रहा है बेंगलोर में और जैसे कि आपको पता है इस बार होस्ट किया गया था army day parade. Army day parade Delhi capital से उठा के कहाँ पे शिफ्ट की गई थी, वो भी की गई थी बेंगलुरु में। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। और ये एयर एयरफोर्स स्टेशन का नाम याद रखना है, यलहंका एयरफोर्स स्टेशन, जो कहाँ पे है, वो है बेंगलुरु में। आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा यलहंका एयरफोर्स स्टेशन कहाँ पे है, जो रिसेंटली अभी न्यूज़ में, तो वो है बेंगलुरु में। ठीक है, और ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, which has is hosted it since 1996। ठीक है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉक्सिन यूनिवर्सिटी ने रिसेंटली एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, aspiration to empower adolescent girls in which of the following state. ये कहाँ पे ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया, तो ये लॉन्च किया गया तेलंगाना में। ठीक है, वॉक्सिन यूनिवर्सिटी के द्वारा ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे कहाँ पे किया गया है, तो ये किया गया है तेलंगाना में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian American astronaut to be promoted to US air force brigadier general. काफ़ी बड़ी इंपॉर्टेंट पोस्ट पे इन्हें दिया गया, अपॉइंट किया गया। तो ये है इंडियन अमेरिकन एस्ट्रोनॉट जिनका नाम है Raja Chari, has been appoint nominated for the post of air force brigadier general. He is from which field. ठीक है, ये कौन थे, तो ये थे एस्ट्रोनॉट। आपसे डायरेक्ट इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और कहाँ के इनके लिए चुना गया है, तो ये चुना गया है यूएस के air force brigadier general Raja Chari. ठीक है, ये है एक भारतीय अमेरिका एस्ट्रोनॉट। ठीक है, next question. So next question देख लेते हैं, कौन सी स्पेस एजेंसी ने लॉन्च करेगा मिशन जूस। मिशन जूस जैसा कि आपको पता है यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है, और ये मिशन जूस कब लॉन्च होने वाला है, ये लॉन्च होने वाला है अप्रैल 2023 में। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा मिशन जूस कौन से प्लानेट के लिए लॉन्च किया जाएगा, तो ये लॉन्च किया जाएगा जुपिटर के लिए। ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे आ सकता है क्योंकि स्पेस और इनसे क्वेश्चन UPSC हर बार पूछता है, जैसा लास्ट बार पूछा गया था जेम्स वेब टेलीस्कोप से। अगर मैं आपसे बात करूं कि रिसेंटली अभी यूरोप स्पेस एजेंसी ESA ने अपना क्या बनाया था, अपना नया लॉन्च पैड लॉन्च किया था, कहाँ पे, स्वीडन में। ठीक है, स्वीडन में अपना नया लॉन्च पैड किया था, तो ये आप ध्यान रखोगे ये सेकंड लॉन्च पैड था और फर्स्ट कहाँ पे इनका, फ्रेंच गुआना में, फ्रेंच गुएना। ठीक है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखोगे। ESA के दो हैं, जैसे अपना इंडिया का एक है श्रीहरिकोटा में। ठीक है, श्रीहरिकोटा से लॉन्च होती है सारी मिसाइल्स वगैरह, सब कुछ लॉन्च होता है श्रीहरिकोटा से, तो उनके अब दो हो चुके हैं, स्वीडन और फ्रेंच गुआना में। ठीक है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखोगे।
और मैं आपको क्या बता सकता हूँ कि क्रोएशिया ने लॉन्च, क्रोएशिया ने ज्वाइन कर लिया था, क्रोएशिया ने अपनी ऑफिशियल करेंसी को क्या कर लिया था, आ, क्या बना लिया है, उसने कर लिया यूरोजोन ज्वाइन कर लिया था। पहले उसकी करेंसी क्या थी, कूना, ठीक है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखोगे। और बॉस्निया ज्वाइन करेगा यूरोपियन यूनियन को और बन जाएगा ट्वेंटी एट्थ मेंबर, ठीक है, यूरोपियन यूनियन का। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखोगे। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन तीनों चारों पूछे जा सकते हैं, इनको अच्छे से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है world neglected tropical disease day is observed on which of the following days. कब ये सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है थर्टी JANUARY को, और इस बार की इसकी थीम है act now act together invest in neglected tropical disease, ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है और ये सेलिब्रेट किया जाता है थर्टी JANUARY को, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखोगे। Next question, so next question देख लेते हैं एनएमडीसी। एनएमडीसी जिसका फुल फॉर्म होता है नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, जिसने निखत जरीन जी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया है। तो अगर मैं आपसे बात करूं निखत जरीन, आपसे पूछ लिया जाए डायरेक्ट क्वेश्चन कि कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो सबको पता है ये है बॉक्सिंग से रिलेटेड, और ये है वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप चैंपियन, और इनने जीता था gold medal Birmingham 2022 Commonwealth games में। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, और ये अब रिप्रेजेंट करेंगी एनएमडीसी को एज अ ब्रांड एम्बेसडर, तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। एनएमडीसी क्या करता है, is a central public sector understanding, ये आपको पता होगा ये मिनरल डेवलपमेंट में काम करता है, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मार्शियस डे शहीद दिवस is observed in India in which of the following days every year. Martyrs day और शहीद दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है थर्टी JANUARY को, और ये कॉमरेट किया जाता है, ये कॉमरेट किया जाता है महात्मा गांधी जी को ऑन हिज डेथ एनिवर्सरी को। अगर मैं आपसे बात करूं महात्मा गांधी जी जिन्हें असिसिनेट किया था 1948 में, और ये कौन सी डेट थी, ये थी थर्टी JANUARY, तो ये डेट भी आपको याद रखना है। और अगर मैं आपसे बात करूं एक और शहीद दिवस मनाया जाता है, ये तो आपको पता ही होगा, मार्च ट्वेंटी थ्री, मार्च 23 को क्या हुआ था, three heroes of our nation were hang to death, जिनका नाम है आपको पता ही होगा भगत सिंह, शिवाराम राजगुरु एंड सुखदेव थापर जी, ठीक है, तो ये आपको नाम याद रखना है। ये मार्च 23 वाला आप शहीद दिवस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा ऑस्ट्रेलिया ओपन किसने जीता इस बार, वुमेन्स में मेंस में किसने जीता, तो आपको ये याद रखना है। मेंस का तो आपको याद होना चाहिए बिल्कुल, और वुमेन्स का भी बेसिकली आपको याद होना ही चाहिए। तो मेंस में जीता नोवाक जोकोविच ने, ठीक है, किसको हरा स्टेफनस, ये तो हारने वाले का नाम कोई याद नहीं रखेगा, तो इसका टेंशन मत लीजिए। नोवाक जोकोविच का आपको नाम याद रखना है जिनने जीता ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023, ठीक है। और वुमेन्स ने किसने जीता, आर्यना सबलेंका, आर्यनका सबलेंका ने जीता। और कौन सा ये कप था? ये था ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023। आपको ये दोनों नाम याद रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके UPSC में स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपके जो ग्रैंड स्लैम वगैरह होते हैं, इनसे क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, तो ये आप ध्यान रखेंगे। अब इसके बाद देख लेते हैं अपन आज के क्विज कौन कौन। So quiz of the day देख लेते हैं, who has been named as women emerging cricketer of the year 2022 award. तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे, और ये मैंने आपसे डिस्कस भी किया है। हरलीन हरलीन देओल, हरमनप्रीत कौर, रेणुका सिंह, स्मृति मंधाना। प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और थोड़ा सा मेरा गला बैठा हुआ है तो प्लीज़ मैनेज कीजिएगा मेरी वॉइस को, और मैं थोड़ी चीज़ें कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ, तो आगे मैं बहुत अच्छा अपना बेस्ट देने की कोशिश करूँगा, आप थोड़ा उस चीज़ को समझिएगा। नेक्स्ट क्विज देखते हैं अपन कि which state tableau has won the top prize at the seventy fourth Republic Day. अब मैं आपसे बात करता हूँ जिस टाइम यूपी ने ये अवार्ड जीता था, ठीक है, ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, कहीं से मैं ये चीज़ें नहीं देखता हूँ। जितना मुझे चार साल चार सालों से मैं CURRENT AFFAIRS में पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे CURRENT AFFAIRS का काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, तो मैं वो आपके साथ शेयर कर देता हूँ। उस टाइम जब उत्तर प्रदेश ने अवार्ड जीता तो, तो डायरेक्ट आपके UPSC CDS में ये क्वेश्चन पूछा था कि कौन से टेब्ल्यू ने ये अवार्ड जीता था, टॉप प्राइज जीता था, तो उस टाइम जीता था यूपी ने। और इस बार आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि किसने जीता है, महाराष्ट्र, पंजाब, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश। प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ कि आपके लिए CURRENT AFFAIRS की आपको जल्दी से जल्दी ये जो बैकलॉग्स हैं वो आपके कंप्लीट हो जाएं। एक दिन में तीन तीन फाइल्स बनाना काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क होता है। आप उस चीज़ को अगर समझते हैं तो प्लीज़ दिल से लाइक कर दीजिएगा और आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।